दोस्तों, जब बात आती है ECOMMERCE photography की तो आजकल ये बहुत ही पॉपुलर हो रहा है, स्पेशली आफ्टर पेंडेमिक। अब हर कंपनी जो है वो ऑनलाइन आ चुकी है, चाहे उनका प्रोडक्ट कुछ भी हो, और सारा जो ये सामान है ये आजकल ECOMMERCE photography के थ्रू ही सेल हो रहा है। तो बहुत सारे फोटोग्राफर जो हैं वो ऐसे एक सोल्यूशन की खोज में रहते हैं कि जहाँ से वो अपने घर में एक छोटा सा सेटअप बना के, चाहे वो ज्वेलरी के शूट्स हों, प्रोडक्ट शूट हों, या कोई किसी भी तरह के जो है टॉयज़ हैं, व्हाटएवर, लाइक छोटे मोटे जो प्रोडक्ट्स हैं वो घर बैठ के शूट करके अपने क्लाइंट्स को दे सकें। तो आज मैं आपके लिए दोस्तों दो ऐसे प्रोडक्ट लेके आ रहा हूँ जिसपे आप अपने घर बैठ के अपना छोटा सा स्टूडियो कर पाएंगे और आप अपनी प्रोडक्ट photography को ना केवल बहुत सिंपल तरीके से कर पाएंगे, बल्कि वो सारा प्रोसेस जो है वो बहुत ही ईजी होगा। आपने यहाँ पिक्चर खींची नहीं और बस आप सेकंड मोमेंट के अंदर जो है उसे सीधा अपलोड कर पाएंगे। सो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। So welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena. आइए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं दो बॉक्स। अब ये जो छोटा वाला बॉक्स है दोस्तों, इसे हम कहते हैं लाइट रूम का टेंट। अब ये एक बहुत ही सस्ती कीमत में है। मैं अभी मुकेश जी से बात कर रहा था तो उन्होंने मुझे बताया कि भाई ये सिर्फ नौ सौ रुपये के अंदर आता है। तो इसको जरा हम बाद में खोलेंगे, पहले बात करते हैं इसकी, क्योंकि ये beginner photographers के लिए तो एक बिल्कुल आप कह सकते हैं कि एक रेडी टू यूज स्टूडियो है। तो मुकेश जी थोड़ा सा आप अंदर आएंगे, इसे थोड़ा सा आज ज़रा सेट करके दिखाइए, और ताकि हम अपने दर्शकों को बता सकें कि भाई ये किस तरह से आप इसको पूरा जो है इंस्टॉल करते हो छोटे से बॉक्स को, और कैसी पिक्चर्स जो है हमको मिलती हैं। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दोस्तों ये है लाइट रूम, और इस तरह से देखिए ये पूरा जो है एक छोटे से बैग की तरह आता है।
ये इसको बनाने का था सर, मैन्युफैक्चरिंग
ये इसका जो है यहाँ पर एक मैनुअल आता है इसके अंदर, how to use guide. तो ये, बस ये दो चीज़ें हैं, और एक जो है यहाँ पर आपको मिलता है इसका छोटा सा केबल, जिससे इसके अंदर शायद लाइट है, अभी आपको बताएंगे ऑन करके।
और एक इस केबल है।
तो इसे थोड़ा सा खोलिए मुकेश जी। तो आप देख रहे हैं मुकेश जो है बहुत आसानी से इसे खोल रहे हैं। ये देखिए इस तरह से, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि कोई जो शादी का कार्ड वार्ड टाइप आते हैं ना बड़े बड़े से, कुछ उस तरह का लग रहा है। So it's very easy to assemble. ये देखिए बहुत आसानी से जो है आपने लगा लिया ये टेंट बॉक्स को। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड है, और एक अगर मैं इसे यहाँ से, ये निकल जाएगा मुकेश पूरा, तो यहाँ से अगर मैं इसे निकालूं देखिए इस तरह से, तो ये देखिए यहाँ पर आपको मिल रहे हैं दो कलर्स, यानी कि एक वाइट पूरा बेस मिलेगा, एक आपको मिल जाएगा पूरा ब्लैक।
हाँ बिल्कुल निकल जाएगा सर।
तो उस पर भी हम शूट करेंगे। मैं एक बार निकाल देता हूँ इसको साइड में। और यहाँ पर मुकेश जी जो है इस जो केबल से इसको कनेक्ट कर रहे हैं, और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं लाइट्स आपको दिखाई दे रही हैं यहाँ पर। ये क्या एलईडी लाइट्स है मुकेश?
यस सर।
तो ये ऊपर आपको दिखाई दे रही हैं कुछ एलईडी लाइट्स। और अब जो है मैं आपको एक छोटा सा शूट करके दिखाने वाला हूँ। ये हमारा एक इंस्टा थ्री सिक्सटी का जो है कैमरा है, यहाँ पे रखा हुआ था अभी, तो इसको हम ज़रा शूट करेंगे। और मैं अभी अपना मैक्रो लेंस यूज़ कर रहा हूँ एक सौ पाँच M M F two point eight का निकॉन का, और उसके ऊपर मैं आज ही शूट करके आपको दिखाने वाला हूँ, तो ताकि आपको एक आइडिया आएगा कि भाई इसके ऊपर पिक्चर हमें कैसी मिलती है। देखिए एक पिक्चर और लेता हूँ मैं, So this is a beautiful छोटा सा एक लाइट टेंट है दोस्तों। ये, ये आप पोर्टेबल भी अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, किसी क्लाइंट के घर में भी आपको शूट करना है, ज्वेलरी की छोटी छोटी रिंग्स वो भी आप शूट कर पाएंगे। उसके अलावा मुकेश एक बार ये ब्लैक वाला थोड़ा लगा के दिखाएंगे, ये किस तरह से लगता है ब्लैक वाला। तो ये जो है ब्लैक बैकग्राउंड भी यहाँ पर अभी मुकेश जी लगा के दिखा रहे हैं, ये इसके साथ ही आता है, है ना?
ये हाँ सर, दो कलर आते हैं, वाइट और ब्लैक।
ओके, तो ये देखिए मुकेश जी ने लगा दिया है। और यहाँ मैं अपनी थोड़ी सी वॉच एक बार रख रहा हूँ just to show you the examples कि भाई हमें फ़ोटोज़ कितनी आसानी से मिल रहे हैं। लाइट इसमें लगी हुई है दोस्तों। अब इस तरह का कई बार क्लाइंट का लो बजट का काम होता है जहाँ पर ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, बस उनको पिक्चर्स चाहिए होती हैं, तो आप आसानी से शूट करके उन्हें ये सारा दे सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि पिक्चर्स कितने हमें बेहतरीन मिले हैं दोस्तों, और ऐसा लग रहा है कि जैसे आपने किसी प्रो लेवल के सेटअप के अंदर काम किया हो। अब दोस्तों बात करें अगर इसके पीछे के हिस्से की, तो मैं इसे थोड़ा सा देखिए इस तरह से घुमा रहा हूँ। तो यहाँ देख पा रहे हैं लाइट रूम, ये इसका जो ब्रांड है, और यहाँ आप देख पा रहे हैं छोटे-छोटे दो होल। अब ये बेसिकली क्या है, मान लीजिए अगर आपको इसे आई लेवल पे शूट करना है तो आप इसे दोनों इस होल की मदद से जो है ऊपर आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं, और आपने अपना कैमरा उठाया और आप बिल्कुल आई लेवल पे इस तरह से शूट कर पाएंगे। तो ये जो चीज़ है दोस्तों ये मुझे बहुत ही अच्छी लगी, और ये आप कहीं पर भी जो है, चाहे आपका घर हो चाहे आप क्लाइंट की जगह पे हो, वहाँ पर ये सारा अरेंजमेंट आप कुछ सेकंड्स के अंदर कुछ मिनटों में ही कर पाएंगे। अब जो दोस्तों आप मेरे हाथ में इसका जो आप केबल देख पा रहे हैं, कनेक्टर केबल, अब ये आप किसी भी यूएसबी पोर्ट के साथ आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं, चाहे आपका लैपटॉप हो, चाहे पावर बैंक हो या पावर अडेप्टर आता है, वहाँ पर ये आसानी से फिट हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये दोस्तों, ये बहुत ही एक तरह का पोर्टेबल स्टूडियो है, एक मोबाइल स्टूडियो है, और एक beginner photographer के लिए दोस्तों इससे अच्छी चीज़ कुछ हो नहीं सकती। अब जो हमारा अगला लाइट टेंट है ये डीप एलईडी की तरफ से है। अब दोस्तों जो मैं अभी लाइट टेंट अनबॉक्स करने वाला हूँ ये है 40 बाई 40 सेंटीमीटर का है। इसके अलावा इसके अंदर आपको 60 बाई 60 सेंटीमीटर्स एंड 80 बाई 80 सेंटीमीटर्स के भी आते हैं। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से जो भी जिस तरह का भी आप प्रोडक्ट photography करते हैं वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल 40 बाई 40 का जो है मुकेश हमारे लिए अभी अनबॉक्स करके दिखाने वाले हैं। तो मुकेश ये तो बड़ा प्यारे पैक में आता है, और यहाँ आप देख पा रहे हैं deep professional deep photo accessories. इसको जल्दी से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि भैया इसके इसमें किस तरह से आ रहा है, क्या-क्या चीज़ें हमें इसमें मिल रही हैं।
ये इसका एडाप्टर है,
ये तो आ गया भैया, देखिए एक छोटा सा इसका एडाप्टर इसके अंदर, मैं एक बार इसको निकाल के दिखा देता हूँ अपने दर्शकों को। देखिए भैया इस तरह का आता है। तो ये है तो वैसे प्लास्टिक लेकिन नॉट बैड. उसके अलावा जो है ये भी ये भी अच्छा ये अडेप्टर्स हैं ये भी सारे, ओके ओके।
ये इसके एडाप्टर जिससे कनेक्ट होगा, या
उसके अलावा जो है ये देख रहे हैं आप दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी पैकिंग के साथ में आता है। और अभी जो है मुकेश इसको पूरा लगा के दिखाने वाला है, फिर हम कुछ पिक्चर्स लेंगे। तो ये बड़े अच्छे ही पूरा वेलक्रो स्ट्रैप के साथ में, और ये आप देख पा रहे हैं इसका
इसके लाइट बॉक्स है दो।
लाइट बॉक्स, अच्छा ये पूरा पैक है, इसको खोलना पड़ेगा थोड़ा। और ये क्या चीज़ है मुकेश?
ये दो लाइट है सर।
ये दो लाइट्स आती हैं पूरी।
हाँ।
तो ये आप देख पा रहे हैं दोस्तों, एक बार मैं दिखा देता हूँ, ये दो लाइट्स आपको इस तरह की मिल रही हैं और ये आई थिंक पूरा लाइट टेंट है।
मैं इसको दिखा देता हूँ आपको खोल कर।
हाँ, ये थोड़ा सा खोल के दिखाइए हमें।
इस टाइप की आएगी सर।
ये देखिए, आप तब तक ये खोलिए, देखिए आप इस तरह की देख पा रहे हैं, ये जो है ये एक लाइट आती है इस तरह का स्ट्रिप पूरा, और ये हमारा आ गया।
यहाँ इसका कनेक्टर होता है, यहाँ पे से आप इस टाइप से कनेक्ट कर सकते हैं।
ओके, ये कनेक्टर है। Okay, very nice, okay beautiful, okay so it's very easy.
और या ये इसका दूसरा है, तो इसे में ये दूसरा केबल यहाँ एडजस्ट हो जाएगा।
Okay ठीक है, ये आ जाएगा पूरा। ओके, सो इस तरह से दोस्तों आप पूरा इसे एडजस्ट कर सकते हैं। चलिए इसको एक बार लगा के देखते हैं।
ये लाइट ऑन ऑफ का है।
बिल्कुल एक बार अपन लगा लेते हैं, फिर दिखाते हैं, ताकि जो हमारे फोटोग्राफर्स लोग इसको देख रहे हैं उन्हें अच्छे से समझ में आ सके। और बहुत ही अच्छी तरीके से ये देखिए खुल के आता है। ये क्या चीज़ है?
ये सर बॉक्स है, ये इसके बैकग्राउंड सर।
अच्छा अच्छा, ये सब बैकग्राउंड्स है। ओके, अच्छा, तो ये बहुत ही अच्छा इन्होंने काफ़ी साइंटिफिक तरीके से पूरा बॉक्स बनाया है ये। तो ये क्या चीज़ें हैं सारी?
सर ये इसके अंदर अटैच होगा पूरा बनाने के लिए।
अच्छा, इसको पूरा स्ट्रक्चर देने के लिए पूरा।
या
ओके, तो ये देख रहे हैं इस तरह से थोड़ी छोटी छोटी आप रॉड्स देख पा रहे हैं, सब आती हैं। और ये अभी मुकेश जो है लगा के दिखाने वाला है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं अभी मुकेश ने जो है पूरा बेसिक स्ट्रक्चर जो है इसका तैयार कर दिया है। सो देखिए कितना आसानी से जो है आप इसे असेंबल कर सकते हैं और इस तरह से जो है अभी मुकेश हमें लगा के दिखा रहे हैं। तो फाइनली दोस्तों आप देख पा रहे हैं मुकेश ने पूरा इसको अच्छे से असेंबल कर दिया है। अब इसकी जो अंदर एलईडी लाइट है वो भी जल रही है। तो ये जो है दोस्तों एक बहुत ही एक इजी टू यूज़ सेटअप है जिसे आप अपने घर के अंदर ही इस तरह की सारी प्रोडक्ट photography कर पाएंगे। और यहाँ पर आप जो है लार्ज साइज़ के प्रोडक्ट्स भी जो है शूट कर सकते हैं। मैं अभी आपको सैंपल शूट करके दिखाने वाला हूँ।
इसके बैकग्राउंड है सर।
और यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं कुछ इसके, ये किस चीज़ के बने हुए हैं, ये प्लास्टिक टाइप है कुछ, ये प्लास्टिक शीट है पूरा।
आ, सर ये प्लास्टिक शीट है, आप आराम से वॉश भी कर सकते हैं।
हाँ ठीक है, ओके।
उधर तीन तरीके के इसमें बैकग्राउंड आता है,
तो इसके अंदर देखिए आपको ब्लैक कलर है, ये थोड़ा सा लाइट ब्राउन है और ये आपको वाइट कलर के बैकग्राउंड्स मिल रहे हैं।
लाइट येलो।
तो this is 40 by 40 size, 60 by 60 और 80 बाई 80 का भी इसके अंदर ऑप्शन है। तो जरा इसे मुकेश एक बार लगा के दिखाएंगे थोड़ा।
तो अब दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि हमारा 40 बाई 40 सेंटीमीटर का लाइट टेंट बॉक्स जो है वो एकदम रेडी हो गया है शूट के लिए। अब यहाँ मैं आपको बता दूँ, ये देखिए जो ये कलर्स आ रहे हैं अलग-अलग, तो इसका एक साइड जो है वो आपको मिलता है ग्लॉसी और दूसरा साइड अगर आपको चाहिए तो वो आपको मिल जाता है मैट फिनिश के साथ, क्योंकि कई बार ग्लॉसी थोड़ा सा रिफ्लेक्टिव होता है, तो अगर आपको थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है तो आप उसका मैट साइड भी यूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों ज़्यादातर ECOMMERCE photography जो है वो होती है वाइट बैकग्राउंड के ऊपर ही, तो मैं कुछ पिक्चर्स आपको लेके दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए इस तरह से जो है हम ये रखते हैं यहाँ पर एक फ्लावर पॉट। चलिए लेते हैं पिक्चर। आप देख पा रहे हैं कि मैंने जो है अभी पूरा सेट कर दिया है ये थोड़ा सा, और एक पिक्चर और ले लेता हूँ मैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक आपको एक चीज़ बताऊँगा। अब जैसे मैंने अभी तो ये पिक्चर बिल्कुल वाइट बैकग्राउंड के अगेंस्ट ले ली है। अब यहाँ पर आप देखिए इस तरह का फ्लैप भी है, अगर आपको कोई लाइट को बिल्कुल भी बाहर नहीं जाए तो आप इसको ओपन करके आप यहाँ से भी जो है, जैसे ये तो थोड़ा सा एक मिनट में निकाल लेता हूँ बाहर। जैसे कि आप मान लीजिए आपको ज्वेलरी के फ़ोटोज़ ले रहे हैं, कुछ नेकलेस के, या आप इस तरह के पिक्चर्स ले रहे हैं, तो आप बिल्कुल देखिए इस तरह से आप ऊपर रख के भी जो है पिक्चर्स इस तरह से जो है आप शूट कर सकते हैं।
टॉप एंगल से भी आप शूट करो।
तो आपको तो आप अपने हिसाब से जो भी आपको चाहिए, मेरा कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर भी एक है। उसके अलावा दोस्तों आप जो है यहाँ पर भी एक ऊपर इस तरह से एक यहाँ पर एक होल है, तो अगर आपको अपना कैमरा इस तरह से लगाना है मान लीजिए, तो आप आसानी से इस तरह से लगा के भी शॉट्स ले सकते हैं। थोड़ा नीचे लेके जाना है तो कहने का मतलब है दोस्तों बहुत सारे आपको ऑप्शंस जो हैं इस लाइट टेंट बॉक्स के अंदर मिल रहे हैं। अब यहाँ पर मैं एक पिक्चर और लेके आपको दिखा देता हूँ वाइट पे, एक तो मैंने ऊपर से लेके दिखाया था, एक छोटा सा पिक्चर और मैं लेता हूँ। तो ये बहुत ही ईजी टू यूज़ है दोस्तों। और सबसे अच्छी बात मुझे इसकी ये लगी है दोस्तों कि यहाँ पर इसको असेंबल करना बहुत ही आसान है दोस्तों। एक चीज़ और दोस्तों कि यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में ये आप पीछे, ये हमारा क्या कहलाता है, ये adapter, Light adapter जो है, यहाँ से आप देख रहे हैं इधर से आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हो।
Adapter, light adapter.
थोड़ा सा आप करके दिखाएंगे, यानी कि जो लाइट की इंटेंसिटी है ना दोस्तों, ये आप देखिए ज़्यादा भी कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। जैसे कि हम स्टूडियो में स्ट्रोब लाइट यूज़ करते हैं, उसकी इंटेंसिटी एनर्जी लेवल ज़्यादा है कम कर सकते हैं, तो वो आप यहाँ कर पाएंगे अपने शॉट के अनुसार। और उसके अलावा आप इसका डायरेक्शन भी जो है देखिए इस तरह से चेंज कर सकते हैं, और आपको डायरेक्शन पीछे रखना है तो पीछे भी कर सकते हैं। तो बहुत सारे जो है आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे इसके अंदर। तो चलिए अब मैं कुछ पिक्चर्स ले रहा हूँ। ब्लैक बैकग्राउंड पे आप देख रहे हैं टॉय कार है, और यहाँ पे एक पिक्चर मैंने लिया थोड़ा सा, और एक पिक्चर ये ले लिया मैंने, और एक पिक्चर जो है और मैंने लिया। तो आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं पिक्चर्स हमें बहुत ही बेहतरीन मिले हैं। अब ये जो सारी चीज़ें हैं दोस्तों आपने की हैं एक छोटे से लाइट टेंट के ऊपर। अब अगर इस तरह का आपके पास में एक सेटअप आपके घर में है तो आप अपना बहुत सारा जो ECOMMERCE का वर्क है वो आप अपने घर में बैठ के आसानी से कर सकते हैं। अभी मेरे पास में मेरा लैपटॉप नहीं था, अदरवाइज़ अभी सारा शूट टेदर्ड करके भी कर सकते थे ताकि आपके जो आ, आप जब भी पिक्चर्स लेंगे तो आप सारा लाइटिंग भी चेक कर पाते हैं बड़े स्क्रीन के ऊपर कि भाई लाइटिंग की कितनी ज़रूरत है या कितनी लाइट की ज़रूरत नहीं है, तो वो भी जो है आप आसानी से यहाँ पे एडजस्ट कर पाते थे। तो फिलहाल जो दोस्तों ये दोनों जो आ, दूसरा वाला कहाँ गया हमारा, ये देखिए। तो फिलहाल जो दोस्तों ये दोनों आप देख पा रहे हैं हमारा, ये एक छोटा सा और ये थोड़ा सा बड़े साइज़ का। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से दोस्तों जो भी लाइट टेंट आपको पसंद है वो ले सकते हैं। इसका जो प्राइस मुकेश कितना बताया था आपने?
चार हज़ार पाँच सौ।
तो चार हज़ार पाँच सौ रुपये के अंदर दोस्तों आपको ये अच्छा खासा एक स्मॉल स्टूडियो सेटअप आपके घर में ही लगाने के लिए मिल रहा है। और यहाँ पर आप, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप स्टूडियो लाइट की तरह लाइट की इंटेंसिटी भी जो है ऊपर नीचे कर सकते हैं और इजी टू इंस्टॉल है। अगर आपको क्लाइंट की लोकेशन पे शूट करना है जाके तो वहाँ भी आप आसानी से इसे कैरी कर पाएंगे, छोटे से बैग में आ जाता है दोस्तों। उम्मीद है आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। इससे जुड़े कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों अगर आपके दोनों प्रोडक्ट चाहिए तो भैया मुकेश जी का मैंने जो है इंस्टाग्राम आईडी नीचे लगा दिया है, उसका लिंक, यानी कि शुभ्रांशु सेल्स का। और ये लोग पैन इंडिया जो है दोस्तों सप्लाई करते हैं। अगर आप ऑर्डर करेंगे तो आप जिस भी सिटी में रहते हैं वो आपको भेज देंगे। और जो लोग राजस्थान के या जयपुर सिटी के हैं तो भैया वो तो आपके स्टोर आपके शहर में है ही। तो thank you so much Mukesh ji. तो thanks for watching दोस्तों, जल्दी मिलता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Thanks for watching.